मेरा नाम मोहम्मद तकी है और मैं आप हमारा यूट्यूब चैनल Bhatti Math
जहाँ कहते हैं कश्मीर है जन्नत।
से पूछो, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। लोगों
पहाड़ चढ़ूंगा, पहाड़ चढ़ूंगा से।
नादां हो जो कहते हो कि क्यों जीते हैं गालिब।
ठीक है ना? तो आप अपनी शख्सियत का इजहार कभी ऐसा कभी नहीं है कि कोई।
औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप खैर खैरियत से होंगे। मैं हूं मुजाहिद Bhatti और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Bhatti math and motivation. जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं math की और मोटिवेशनल वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाज़िर होता हूं। आज मेरे स्कूल में मैंने बज़्म अदब, जो हर जुम्मे बज़्म अदब की तकरीब होती है और आज भी उसी तर्ज पे थी, तो आज हमारे बच्चों ने, बहुत से बच्चों ने अच्छी परफॉर्मेंस की और ये सिर्फ तीन से चार हफ्तों का नतीजा है। देखें, अगर हम अपने बेल्ट की बात करें, जब भी हमारे बच्चे अच्छे नंबर लेके यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस में जाते हैं या आगे जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, तो वहाँ पे उनका confidence लेवल नहीं होता। अपना confidence लेवल बढ़ाने की कोशिश करें, अपने बच्चों को आप फ्रंट पे लेके आएँ, किसी से बात करवाने के लिए स्कूलों में हर बच्चे से परफॉर्मेंस कराएं, सिर्फ नंबर ना दिलवाएं उन्हें, उनमें इतनी हिम्मत पैदा करवाएं कि आप अच्छे से अच्छा वो परफॉर्म कर सकें और कहीं पे भी उन्हें मुश्किल दिक्कत ना हो। जैसा कि अभी मैं आपको दिखाता हूं कि मेरे अपने ही बेटे ने मेरी कोशिशों से उसने ये परफॉर्मेंस किया है। देखिए, मैं ये वीडियो चला रहा हूँ।
शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद तकी है और मैं आप हमारा YouTube channel Bhatti math and motivation आप देख रहे हैं और मैं आपको आज अच्छी बात बताने जा रहा हूँ।
एक शख्स ही ऐसा है जो आपकी ज़िंदगी को कामयाब बना सकते हैं, वो शख्स आप खुद हैं। आप अपनी ज़िंदगी को कामयाब बना सकते हैं। कोई लाखों करोड़ बंदे आपकी कोशिश करें, आप अपनी ज़िंदगी को कामयाब नहीं बना सकते।
जी, आपने देखा कि बहुत ही अच्छे अंदाज में मेरे बेटे ने परफॉर्मेंस किया। बच्चा है, थोड़ा ऊपर नीचे तो हुआ, लेकिन अब एक दफ़ा ऊपर नीचे हुआ, अगली दफ़ा इससे अच्छा, इससे अच्छा, इससे अच्छा। जब ये बड़ा होगा, आप देखें यूनिवर्सिटी लेवल पे जाएगा तो इसके अंदर कितना confidence पैदा हो जाएगा। इसी तरह आए मैं आपको एक और बच्चे से मिलवाता हूँ आज Bazme adab की महफिल में, जो पाकिस्तान के सूबा बलोचिस्तान के एक इलाका जल मगसी है, बिल्कुल बैकवर्ड इलाका है और पसमानदा इलाका है। वहाँ से एक बच्चा है जिसे मैंने हाथ पकड़ के लिखना पढ़ना सिखाया है, जो ज़बान नहीं बोल सकता था। आज वही बच्चा अच्छी परफॉर्मेंस कर रहा है और बेशक उसकी ज़बान तोतली है, लेकिन उसने कोशिश की है। ये देखें मैं वीडियो चला रहा हूँ।
मेरा नाम है अली जान, मैं प्रेप क्लास में पढ़ता हूँ। मेरा नाम, मेरे पिता का नाम अली असगर है। मैं शेर सुनाना चाहता हूँ।
क्या सुनाने जा रहे हो आप?
शेर।
जी सुनाओ।
पहाड़ चढ़ूंगा पहाड़ चढ़ूंगा, शेर चढ़ूंगा शेर चढ़ूंगा, देखो मेरे दोस्त लगाएगा उससे चली जब फिर चढ़ूंगा था।
हम्म। जी इसी तरह देखिए अब एक और हमारा बच्चा जो कि बहुत शर्मीला था, वो कभी सामने नहीं आया था। मेरी कोशिशों से उन्हें motivation दे के उसने अपने से एक गज़ल याद की और अभी सुना, सुनाई उसने आवाज़ Bazme adab में। देखें अब मैं उसे लाइव लेता हूँ, वो ऑलरेडी तो है, तो देखें स्क्रीन पर आपको अभी नज़र आएगी वीडियो।
औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मीसम रज़ा है और मेरे वालिद का नाम गुलाम बशीर है और मैं B S D P two में पढ़ता हूँ। तो मैं आपको एक शेर सुनाना चाहता हूँ। याराने जहाँ कहते हैं कश्मीर है जन्नत, याराने जहाँ कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत किसी काफिर को ना मिली है ना मिलेगी।
से पूछो, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। लोगों को कितनी भी बड़ी नेमत मिल जाए लेकिन सेहत जैसी नेमत नहीं मिलेगी। इसलिए सेहत को अपने बरकरार रखनी चाहिए। लोग गरीबी, मुफलसी, नादारी।
इसी तरह देखें मैंने खुद उसमें तकरीर की और वो भी अभी आपके सामने। उसके बाद मेरे एक दोस्त शायद अंजुम साहब ने की, वो भी आपके सामने हम लाइव लेते हैं।
औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप लोग जानते हैं, आज हमारी Bazme adab की महफ़िल जो कि तकरीबन हर फ्राइडे को हुआ करती है, इसमें सिर्फ ये ऐसे टाइम पास या वक्त का ज़िया नहीं होता, बल्कि जो हमारा मकसद है वो ये है कि आप लोगों के अंदर confidence क्रिएट हो, क्योंकि आप लोग किसी के सामने बोल नहीं सकते। आप लोगों के अंदर बोलने की, किसी के सामने बात करने की ताकत पैदा हो जाए। ये मेरा पुराना शेर है जो मैं अक्सर आप लोगों को सुनाता रहता हूँ कि ख्वाब जिनके ऊंचे और मस्त होते हैं, ख्वाब जिनके ऊंचे और मस्त होते हैं, इम्तिहान भी उन्हीं के ज़बरदस्त होते हैं, इम्तिहान भी उन्हीं के ज़बरदस्त होते हैं। अगर आप लोग आला दर्जे पे सोचेंगे तो आप लोगों के जो लेवल है स्टडी का या मेहनत का, कोशिश का, स्ट्रगल का, वही होगा। अब लोगों को बार बार एक ही बात कही जाती है, फोकस ऑन your study, मगर फजूल जाता है। नफ्स, जिसे हम अंदर का इंसान कहते हैं, जिस बंदे का जिंदा है वो समझें वो इंसान जिंदा है, उसका फ्यूचर है और रोशन मुस्तकबिल है। उसका फ्यूचर जो है उसका रोशन है। जिस बंदे का अंदर का ज़मीर मुर्दा है वो तो है ही मुर्दा। तो इसलिए कोशिश किया करें, मेहनत किया करें, कोशिश किया करें और अपनी स्टडी पे फोकस किया करें। ये जो गपशप लगाना। हाँ, एक टाइम मुकर्रर करें। वैसे आप लोगों का टाइम टेबल है, टाइम मुकर्रर है आप लोगों का, स्टडी का टाइम अलग है, ब्रेक का टाइम अलग है, खेलने का टाइम अलग है, खाने का टाइम अलग है, नमाज का टाइम अलग है, टीवी का टाइम अलग है। तो उसी टाइम के मुताबिक खुद को ढालें। ये ना हो पढ़ाई के वक्त आप बातें कर रहे हो, बातों के वक्त पढ़ रहे हो, टीवी के वक्त आप खेल रहे हो, खेलने के वक्त खाना खा रहे हो। ये मैं आपको एक बात बताऊं, सिर्फ आज एक बात अपने जहन में रखें और इसे ज़िंदगी भर याद रखना। जो शख्स वक्त की कदर करता है फिर आने वाले वक्त में वक्त उसकी कदर करता है। आप जैसे बच्चे, जो बच्चा 20 साल अपनी ज़िंदगी के 20 साल में अपने 20 साल के एक एक मिनट एक एक सेकंड की कदर करता है, तो अगले 20 साल के बाद जितनी भी आपकी ज़िंदगी है वक्त आपकी कदर करेगा। अगर आज आपने वक्त को गंवा दिया तो समझें कि अगला जो आपका जितनी भी अल्लाह ने आपको ज़िंदगी दी है उस ज़िंदगी में आपको वक्त ज़ाया करेगा। इसलिए वक्त की कदर करो। अब मैं दरख्वास्त करता हूँ हमारे स्कूल के उर्दू के टीचर सर शाहिद अजीज़ अंजम साहब, एम फिल उर्दू और पीएचडी के स्टूडेंट को आप लोगों से थोड़ा आज तालीम की अहमियत और वक्त की पाबंदी के बारे में थोड़ी बातचीत करें। जी सर।
बहुत शुक्रिया मुजाहिद साहब, आपने इतने खूबसूरत लफ्ज़ों से मुझे इज़्ज़त दी। अच्छा बच्चों, ये एक ज़ैली बात जो हम इसका कभी खुलासा नहीं कर सके कि बज़्म अदब का जो बुनियादी मकसद क्या है या इसके जो वज़ाइफ हैं वो क्या हैं। हमने इसे एक इंटरटेनमेंट की चीज़ बना लिया है और सर की बात ठीक थी, दुरुस्त, कि ऐसा गैर मियारी कलाम और ऐसी चीज़ें पेश करना ये आपकी शख्सियत को मसख कर देती हैं। हम किसी दिन किसी मेहमान को मदऊ करें और हम किसी एकान के साथ आपको बुला लें और कहें कि बेटा कुछ सुनाओ, और आप इस तरह की चीज़ें सुनाएं, तो क्या ये हैं किसी को सुनाने लायक? दरहकीकत अगर आप ध्यान दें तो ये तीसरा मरहला है जो ये हम कर रहे हैं बाकायदा से। असल में इसका बुनियादी मकसद ये होता है बच्चों की जो तलीम और तरबियत के हवाले से कि इसमें यह है कि बच्चा अपनी शख्सियत के इजहार के लिए कुछ चीज़ें ख़ुद से पसंद करे, फिर ख़ुद वो महसूस करके अपनी ज़बान में सुनाए।
जब आप एक हफ्ते में कोई चीज़, जैसे कोई बच्चा हदीसों की फ़हरिस्त बनाना चाहता है कि हदीस बयान करेगा, मिजाज से हम आहंग चीज़ें होती है ना, किसी को शायरी, किसी को कोई अच्छी बात, किसी को कोटेशन सुनानी होती हैं, किसी को फ़लसफ़े के हवाले से, मज़हब, साइंस, कोई ईजाद या फिर कुछ भी। अब एक बच्चा जिसका सुनाने का अमल है हदीस के हवाले से, इस हफ्ते वो कोई बेस्ट लेवल की हदीस सुने, याद करेगा, सुनाएगा। फिर अगले के लिए पूरा हफ्ता लगा रहेगा, कोई ऐसी सुनानी चाहिए जिसमें तालीम हो, वो दूसरी याद करेगा। अगर इस तरह के मरहले कोई 10 से 15 हो जाते हैं तसलसल के साथ, तो इसका मतलब है उससे 10 से 15 अहादीस नहायत बेहतरीन तरीके से आती हैं और उनको वो बता भी सकता है। और इसी तरह इसमें से कोई बच्चा जो शायरी सुनाता है, अगर वो हर महफिल में एक शेर सुनाए और 10-15 प्रोग्राम हों, तो 15 अशार तो ऐसे हैं कि अगर वो बड़ी सी बड़ी महफिल में भी खड़े होकर सुना दे तो 10-15 तो आते हैं उसे। तो ख़ुद सोचे आपकी अहमियत का जो पैमाना है वो कहाँ चला जाएगा। अभी हमने एक बच्चे को तिलावत के हवाले से बुलाया, वो नहीं आया। अब ये बात है किसी तरह के कयास के काबिल कि हमारे बच्चे को तिलावत करना नहीं आती? ऐसा नहीं है कि नहीं आती, खुद एतमादी की कमी, लेकिन बारहा सर अपने मकदूर जहाँ तक मुमकिन हो रहा है आपको बर्दाश्त कर रहे हैं कि चले अभी कुछ बुरा सुना रहे हैं तो उम्मीद ये है कि अगले मरहले में अच्छा सुनाएंगे, उससे अगले में अच्छा सुनाएंगे। ये भी आपको खोलने का एक अंदाज़ है। ऐसा नहीं है कि हम इन चीज़ों को पसंद करते हैं या इन पे ठट्ठे उड़ाते हैं, बिल्कुल भी नहीं। ये किसी भी तरह जैसे इनको सपोर्ट नहीं किया जा सकता, ठीक है ना। तो आप अपनी शख्सियत का इजहार कभी ऐसा कभी नहीं है कि कोई बच्चा आप कोई मेहमान आए या कोई ऐसी शख्सियत वो आपसे ये कहे बेटा केमिस्ट्री के फार्मूले सुनाओ, या उठाओ किताब हमें अंग्रेज़ी का ये सबक सुनाओ, या ये वाला सबक सुनाओ, या सवाल जवाब शुरू कर, कभी भी नहीं। आपकी शख्सियत का इजहार आपके ज़ाती इजहार से देखा जाएगा कि आपने क्या सुनाना है। हम बड़ी बड़ी महफिलों में बैठे हैं तो बुज़ुर्ग लोग कहते हैं कि मियाँ आपकी बातों से तो मुझे फ़लाँ बात याद आ गई, आपकी बातों से मुझे शेर याद आ गया। कभी सुना है किसी से कहा हो कि यार आपकी बातों से तो मुझे सल्फरिक एसिड का फार्मूला याद आ गया जी, कहा है कभी किसी ने? तो बेटा ये हमारी अदब ज़िंदगी से ताल्लुक़ है, आप इनको बनाएं, स्ट्रॉन्ग करें इस चीज़ों को। जहाँ पे भी जाए आपको कम अज़ कम इतनी चीज़ें आनी चाहिए कि दो चार मिनट अगर आपको बुला लिया जाए तो आप कामयाब होके आए, ठीक है ना। आप अपने आप को इस चीज़ के लिए तैयार कर लें खुद को, और जैसे जैसे आप बढ़ते जाएंगे आपका जो कन्विंसिंग मैनर है, बात करने का अंदाज़ है, ये जो आपको आगे चैलेंज करेगा। आप जब बहुत पढ़ जाएंगे, बड़े बन जाएंगे, आपके इंटरव्यूज़ होंगे, आप पढ़ाएंगे, आपका यही confidence काम आएगा। अभी कुछ कर लेंगे तो ये आहिस्ता आहिस्ता आपकी आदत में शामिल होता जाएगा। बड़े होके आप बहुत बड़े ख़तीब भी बन सकते हैं, स्पीकर भी बन सकते हैं, एक अच्छे उस्ताद भी बन सकते हैं। अगर इसी तरह छुपते रहे तो फिर हमेशा ही ऐसे रहेंगे।
तो बेटा अपनी सलाहियतों का बेहतरीन इस्तेमाल करें और ये जो हमारे असातिज़ा के जो फरमुदात हैं उनको गौर से सुने और इन्हीं की रोशनी में अपनी सही मंजिल का तअय्युन करें। ठीक है बेटा, सलामत बशीर।
मेरे ख्याल में आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो कोशिश करें अपने Becho ka confidence level बढ़ाने की कोशिश करें। जितना confidence level अच्छा होगा, बच्चों के अंदर शर्मीलापन, बच्चों के अंदर ये जो परेशानी होती है स्टेज पे आने की, ये ख़त्म हो जाएगी। तो इसी तरह उनका हौसला बढ़ेगा और ज़िंदगी के हर मैदान में वो हर मैदान जीतने की कोशिश करेंगे। तो एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी, कुछ वीडियो लेंथी हो गई, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक लाइक करें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंच सके। मौला आपको सलामत रखे। अल्लाह हाफिज़।